हेलो स्टूडेंट्स, तो थिंकर्स की सीरीज में आज जो थिंकर मैं आप लोगों को कवर कराने वाला हूं बहुत बहुत इंपॉर्टेंट थिंकर हैं और उनका नाम है herbert marcuse। कई बार सवाल आते हैं, बहुत सारे स्टूडेंट्स ने भी मेरे से डिमांड किया था कि सर herbert marcuse पढ़ा दीजिए, क्योंकि बहुत सारे एग्जाम्स में herbert marcuse से सवाल आते हैं। तो चलिए देख लेते हैं जो इनकी मोस्ट इंपॉर्टेंट किताबें हैं और आपको याद रखनी चाहिए। वो सबसे पहली किताब है इरोज एंड सिविलाइजेशन, फिर उसके बाद है one dimensional man. One dimensional man इनका कॉन्सेप्ट भी है, रिप्रेसिव टॉलरेंस भी इनका कॉन्सेप्ट है, जिसमें ये कहते हैं कि एब्सोल्यूट टॉलरेंस यानी कि रिप्रेसिव टॉलरेंस नहीं होना चाहिए, लिबरेटेड टॉलरेंस होना चाहिए, वो भी हम लोग देखेंगे। काउंटर रिवॉल्यूशन और रिवोल्ट इनकी नेक्स्ट किताब है, और एस्थेटिक डायमेंशन जो है इनकी किताब है। ठीक, तो एक एक कॉन्सेप्ट हम लोग सब समझेंगे। वन डायमेंशनल मैन से इनका क्या मतलब था? ये कहते थे कि सोसाइटी जो आज की जो मॉडर्न सोसाइटी है वो क्या क्या चाहती है कि हर इंसान जो है वो एक कन्फर्मिस्ट बन जाए, यानी कि कोई इनोवेशन ना हो समाज में, हर व्यक्ति जो है जो सोशल स्ट्रक्चर जो उसको काम दे रहा है सिर्फ वो वही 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 करता रहे। यानी जो हमारी जो बायोलॉजिकल चीजें हैं, जो हमारे बायोलॉजिकल इंस्टिंक्ट्स हैं, उनको दबाने का काम करता है और वन डायमेंशनल मैन बनाने का काम करता है। In his influential book one dimensional man, Marcuse argued that modern industrial society creates conformist individuals who are integrated to the existing system. Integrated to the existing system यानी जो एग्जिस्टिंग सिस्टम है उसके खिलाफ कोई व्यक्ति ना जाए और एकदम उसके ही जो वो सिस्टम कह रहा है बिल्कुल एकदम उसको फॉलो करे, उसकी बातों को माने, उसे ही इन्होंने herbert marcuse ने क्या कहा है, वन डायमेंशनल मैन कहा है। स्टूडेंट्स याद रखिएगा, one dimensional man. He introduced the concept of one dimensional thinking, यानी एक ही डायमेंशन में सोचने वाले लोग पैदा करते हैं आज के समाज, where people conditioned to accept the status quo, conform to consumer culture and suppress critical thought. Critical thinking आजकल के बच्चों में रही नहीं गई है। आजकल बोलते हैं ना कि आजकल का जो एजुकेशन सिस्टम है वो ऐसा हो गया है कि सिर्फ रटना रटना और रटना सिखाते हैं, लेकिन मैं आप लोगों को सिखाता हूं Sociology को अपने जीवन में उतारना। ठीक, तो ये चीजें लोगों ने खत्म कर दिया है। क्रिटिकल थिंकिंग जो है वो एकदम से खत्म हो गई है, सिर्फ लोग रट रहे हैं, एग्जाम देते हैं, पास करते हैं और जॉब करने लग जाते हैं। इसी को क्या कहा जाता है, इसको कंज्यूमर कल्चर कहा जाता है। कोई प्रोडक्शन नहीं कर रहा है, कोई सिर्फ कंज्यूम कर रहा है, कंज्यूम कर रहा है, कंज्यूम कर रहा है। वन डायमेंशनल मैन अपनी प्रभावशाली पुस्तक वन डायमेंशनल मैन में मार्क्यूज ने तर्क दिया कि आधुनिक औद्योगिक समाज अनुरूपवादी व्यक्तित्व पैदा कर रहा है, निर्माण कर रहा है।
जो मौजूदा व्यवस्था में एकदम एकीकृत रहते हैं, वो उसके अलावा और कुछ सोचते नहीं है। नौकरी पे जाते हैं, घर वापस आते हैं, दूसरे दिन फिर नौकरी पे जाते हैं, घर वापस जाते हैं। इस तरह से एक आयामी सोच जो है वो विकसित हो जाती है। ठीक, जहां लोग यथास्थिति को एज इट इज स्वीकार कर लेते हैं और उपभोक्ता संस्कृति का निर्माण हो जाता है। यहाँ के लोग जो होते हैं आलोचनात्मक विचार को दबाने का काम करते हैं। जो आज की स्कूल है हमें आलोचनात्मक विचार को जन्म नहीं देने देती है हमारे अंदर, ताकि हम जो है जो सिस्टम है कैपिटलिस्ट उसी को फॉलो करते रहें और हमेशा नौकर बने रहें। इसे इन्होंने क्या कहा, वन डायमेंशनल मैन, यानी एक ही डायमेंशन में एक ही आयाम पे सोचने वाला इंसान। दूसरा इनका कॉन्सेप्ट है the integration of society. The integration of society में ये कहते हैं कि इंडिविजुअल और सोसाइटी, आज के समय में जो डिफरेंस है इंडिविजुअल के बीच में और सोसाइटी के बीच में वो ब्लर होता जा रहा है, धुंधला होता जा रहा है। यानी व्यक्ति और समाज के बीच में कोई भी सीमाएं नहीं रह गई हैं। आपको याद होगा मैंने हरोल्ड गारफिंकल पढ़ाते वक्त कल्चरल डोप का कॉन्सेप्ट समझाया था, तो यही बात है। अगर उनके कॉन्सेप्ट में समझे तो यानी कि herbert marcuse कह रहे हैं कि इंसान कल्चरल डोप होता जा रहा है, जो उसको सिखा दिया गया है सिर्फ वो वही करता है, जो सोसाइटी बोलती है, जो सोसाइटी के नॉर्म्स एंड वैल्यूज हैं, एग्जैक्टली वही इंडिविजुअल के नॉर्म्स एंड वैल्यूज हो जाते हैं। उसी को इन्होंने क्या कहा है, इंटीग्रेशन ऑफ सोसाइटी कहा है। रेडिकल सोशल पॉलिटिकल और पॉलिटिकल चेंज जो है वो बिल्कुल खत्म हो जाता है इंसान के अंदर। इंसान परिवर्तन जो है नहीं चाहता है, जैसा है वैसा ही रहने देना चाहता है, उसी को हम क्या कहते हैं, इंटीग्रेशन। रिप्रेसिव टॉलरेंस, दमनकारी सहिष्णुता इनका नेक्स्ट कॉन्सेप्ट है, बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। ये कहते हैं कि जो आज का समाज है वो हमारी सारी चीजों को दमन कर रहा है और सहिष्णुता को भी दमन कर रहा है। ठीक, दमनकारी सहिष्णुता इनका निबंध रहा है ये, where he question the concept of absolute tolerism. तो ये इस पर सवाल उठाते हैं, ये कहते हैं एब्सोल्यूट टॉलरिज्म नहीं होना चाहिए, इससे एक व्यक्ति के व्यक्तित्व के विकास रुक जाता है। ठीक है, तो he argued in a society he argued that in a society dominated by oppressive forces complete tolerance can actually reinforce and perpetuate inequality and injustice. ये कहते हैं कि ऐसे समाज जहां पे कि ऑप्रेसिव फोर्सेस बहुत ज्यादा होते हैं, उन समाज में कंप्लीट टॉलरेंस जो होता है सरकार का, वो इनइक्वालिटी और इनजस्टिस को बढ़ावा देता है। इंस्टेड ही एडवोकेटेड, ये क्या कहते हैं कि क्या करना चाहिए, लिबरेटिंग टॉलरेंस होना चाहिए, which involves protecting the liberating tolerance का इसका मतलब क्या है कि जो मार्जिनलाइज्ड कम्युनिटी है, जो ऑप्रेस्ड कम्युनिटी है उनका, उनका प्रोटेक्शन, उनके प्रोटेक्शन को ये क्या कहते हैं, लिबरेटिंग टॉलरेंस। अच्छे से समझ लीजिए, what is liberating tolerance for Herbert Marcuse? For Herbert Marcuse liberating tolerance means protection of the marginalised and under class people, oppressed people, ठीक है, while being intolerant of oppressive and discriminatory ideas. यानी ये कहते हैं कि लिबरेटिंग टॉलरेंस क्या है, एक तरफ तो अपन सुरक्षा प्रदान करेंगे हमारे जो हाश, जो मार्जिनलाइज्ड पीपल हैं, जो ऑप्रेस्ड पीपल हैं उनको, और दूसरी तरफ हम उन लोगों के प्रति इनटॉलरेंट हो जाएंगे, असहिष्णु हो जाएंगे जो इनके खिलाफ डिस्क्रिमिनेटरी आइडियाज रखते हैं और जो इनका दमन करते हैं, उनके लिए हम क्या करेंगे, वो सख्त हो जाएंगे, हम उनके लिए, हम उनके लिए कड़े हो जाएंगे। ये हर्बर्ट मार्क्यूज कहते हैं। हर्बर्ट मार्क्यूज ने दमनकारी सहिष्णुता पर सवाल उठाया है। ये कहते हैं कि दमे-, दमनकारी सहिष्णुता नहीं होनी चाहिए। जहां वे पूर्ण सहिष्णुता की अवधारणा पर सवाल उठाते हैं, दमनकारी सहिष्णुता पर सवाल उठाते हैं। उनका तर्क है कि दमनकारी जो ताकतें हैं वो प्रभुत्व वाले समाज में पूर्ण सहिष्णुता वास्तव में असमानता और अन्याय को जन्म देती हैं। ये कहती हैं कि ऐसा, ये कहते हैं ऐसा समाज जहां पर कि पूर्ण, पूर्ण सहिष्णुता होती है, वहां पर क्या हो जाता है, वहां पे दमनकारी, अ, सहिष्णुता लागू हो जाती है। तो ये कहते हैं कि दमन, अ, दमनकारी पूर्ण सहिष्णुता की बजाय मुक्त सहिष्णुता होनी चाहिए, पूर्ण सहिष्णुता नहीं होनी चाहिए। मुक्त सहिष्णुता क्या होती है? मुक्त सहिष्णुता एक ऐसी सहिष्णुता होती है जिसमें गरीबों और लाचार लोगों को का संरक्षण दिया जाता है, ठीक। दमनकारी और भेदभावपूर्ण विचार के प्रति असहिष्णु होते हैं और जो पीड़ित लोग होते हैं, उत्पीड़ित होते हैं, जो हाशिए पर लोग होते हैं, उनकी रक्षा करना शामिल होता है। उसी को हम क्या कहते हैं, मुक्त सहिष्णुता कहते हैं स्टूडेंट्स। तो स्टूडेंट्स, अगर अभी तक आपने पेपर वन क्लास की क्लासेस नहीं अटेंड करना शुरू की हैं तो अटेंड करना शुरू कर दीजिए। तुलिका मैम और प्रीति मैम की क्लासेस होती हैं लगातार, तो 10 बजे और 12 बजे तुलिका मैम की क्लास होती है, 3 बजे और 7 बजे प्रीति मैम की क्लास होती है। दोनों ही क्लासेस को आपको अटेंड करना चाहिए। अगर आपने अभी तक व्हाट्सएप और टेलीग्राम ग्रुप को नहीं ज्वाइन किया है स्टूडेंट्स, तो जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए, और क्योंकि समय बीतता जा रहा है, जब आप व्हाट्सएप ग्रुप या टेलीग्राम ग्रुप का हिस्सा हो जाते हैं तो लगातार आपको क्लासेस मिलती हैं और मिस नहीं होती हैं कोई भी क्लासेस। इरोज एंड सिविलाइजेशन इनकी बहुत इंपॉर्टेंट किताब है। इसमें इन्होंने, इसमें he has explored the relationship between human liberation and sexuality. बहुत इंपॉर्टेंट है ह्यूमन लिबरेशन, मानव मुक्ति और कामुकता के बीच इन्होंने संबंध का पता लगा। ये कहते हैं कि मानव मुक्ति और कामुकता का बहुत गहरा संबंध है। He argued that repressive social structure, repressive social norms hinder the human potential for freedom and fulfilment. ये कहते हैं कि जब दमनकारी राजनीति सामाजिक संरचनाएं बन जाती हैं, जब दमनकारी मानदंड बन जाते हैं, तो क्या होता है, स्वतंत्रता और पूर्ति के लिए मानव क्षमता में बाधा उत्पन्न करती हैं। ये कहते हैं कि भैया लिबरेटेड होना चाहिए हर चीज, नॉन रिप्रेसिव होना चाहिए sexuality for the human emancipation. ये कहते हैं कि जब आप गैर दमनकारी कामुकता रखते हैं, अधिक मुक्त कामुकता रखते हैं, तो लोग जो हैं वो मुक्ति के मार्ग में, मानव मुक्ति के मार्ग में को प्रशस्त करता है, चलने लग जाता है। यानी मानव को मुक्ति कब मिलती है? जब आप कामुकता से मुक्त हो जाएंगे, जब आप दमनकारी जो जो कामुकता है वो खत्म हो जाएगी, जैसे मिशेल फोको ने कहा था। ठीक है, द ग्रेट रिफ्यूजल इनका नेक्स्ट कॉन्सेप्ट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, महान इनकार। ये कहते हैं कि हमें हर एक जो ऑपरेसिव ताकत होती है, जो रिप्रेसिव ताकत होती है, उनसे इनकार करना चाहिए। Marcuse encouraged what he called great refusal, which involves individuals rejecting and resisting the conformist and repressive aspect of society. He believed that new consciousness and social transformation, transformation could arise through the act of resistance and non-conformity. ये कहते हैं कि समाज के अंदर रेजिस्टेंस और नॉन कन्फर्मिटी बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि जब नॉन कन्फर्मिटी और रेजिस्टेंस आता है तो समाज के अंदर परिवर्तन आते हैं। मार्क्यूज ने महान इनकार कहा है। उस महान इनकार में उन्होंने प्रोत्साहित किया है जिसमें व्यक्ति द्वारा समाज के अनुरूपवादी और दमनकारी पहलुओं को अस्वीकार करते हैं। मतलब जो व्यक्तिवादी और दमनकारी जो संरचना है उसको अस्वीकार करने को ही इन्होंने महान इनकार कहा है, और ये कहते हैं कि उसका विरोध हमें करना चाहिए। जो दमनकारी संरचनाएं होती हैं, जो दमनकारी मानदंड होते हैं, उनका हमें विरोध करना चाहिए। ठीक है, और गैर अनुरूपता और प्रतिरोध को ये कहते हैं कि एक नई चेतना इससे जागृत होती है और सामाजिक परिवर्तन जो है वो उत्पन्न होता है। जब लोग रेजिस्ट करते हैं तो नई चेतना आती है इंसान के अंदर, न्यू कॉन्शियसनेस, और सामाजिक परिवर्तन आता है। इसी को इन्होंने ग्रेट रिफ्यूजल कहा है। और इन्होंने जो कल्चरल इंडस्ट्री का जो कॉन्सेप्ट है स्टूडेंट, याद होगा अडोर्नो ने दिया था, ठीक है, सांस्कृतिक उद्योग, इसकी ये आलोचना करते हैं। ये कहते हैं कि जो कल्चरल इंडस्ट्री है, मास मीडिया कुछ पॉपुलर कल्चर्स को इतना प्रमोट करता है, इतना प्रमोट करता है कि पूरे विश्व में वो कल्चर दिखने लग जाता है, और इससे विश्व जो है ह्यूमनाइजिंग कल्चर की तरफ आगे बढ़ रहा है। संस्कृति को समरूप कर दे रहा है समाज के अंदर, विश्व के अंदर, और जो विभिन्न संस्कृतियां हैं वो खत्म होती जा रही हैं, छोटी छोटी संस्कृतियां हैं वो खत्म होती जा रही हैं, और एक कल्चरल होमोजेनाइजेशन होते जा रहा है वर्ल्ड, और ये नहीं होना चाहिए क्योंकि भिन्नता जो है वो सबको सही होती है और अच्छी भी होती है, होनी भी चाहिए। ठीक है स्टूडेंट्स, तो आज का जो ये आपके लिए मैं क्वेश्चन छोड़ करके जा रहा हूं और इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर से हमें बता दीजिएगा। ठीक है स्टूडेंट्स, तो ये क्लास आपको कैसी लग रही है थिंकर्स की क्लास, ये भी आप कमेंट बॉक्स में मुझे जरूर से बताएंगे। और अगर आप चाहते हैं कि और भी थिंकर्स मैं लेकर के आऊं तो इस तरह का इसे प्रमोट कीजिए, ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए और कमेंट बॉक्स में इस क्वेश्चन का आंसर जरूर से दीजिएगा। Thank you very much students, all the best, bye bye.